Hey friends, welcome back to my channel. आज हम एक डैनिश फिल्म के बारे में बात करने वाले हैं। ये एक हिस्टोरिकल मूवी है और सच्ची घटनाओं पर आधारित इसकी कहानी है। तो कहानी शुरू होती है डेनमार्क से। ये डेनमार्क की क्वीन है कैरोलाइन मथिल्डे, जिसे देश से बाहर निकाला गया है। क्वीन के दो बच्चे हैं, फ्रेडरिक लड़का है और उसकी एक लड़की है लुइस अगस्ता। क्वीन अपने बच्चों से कभी नहीं मिल पाएगी, इसलिए क्वीन अपने बच्चों को ख़त लिख रही है और वो उन्हें इस ख़त में बताना चाहती है कि कुछ सालों पहले जब उनकी बेटी पैदा हुई थी तब ऐसा क्या हुआ था कि उन्हें देश से बाहर निकाला गया। तो कहानी आती है फ्लैशबैक में और साल है 1766, इंग्लैंड। यहाँ की राजकुमारी कैरोलाइन मथिल्डे, इनकी शादी डेनमार्क के राजा क्रिस्टियन सेवन से हो गई है। इन्होंने शादी से पहले कभी एक दूसरे को देखा भी नहीं था। क्रिस्टियन चार्मिंग है, उन्हें आर्ट और लिटरेचर में इंटरेस्ट है और उन्हें एक्टिंग भी पसंद है। रानी को लगता है कि इससे ज़्यादा परफेक्ट हस्बैंड कोई हो ही नहीं सकता। वो बहुत खुश है। और अब कैरोलाइन पहुंच गई है डेनमार्क में और यहाँ राजमहल में पहुंचने से पहले ही उनकी मुलाकात होती है किंग से। कैरोलाइन को देखकर राजा पेड़ के पीछे छुपता है, लेकिन इस बात को इग्नोर करके क्वीन और किंग साथ में यहाँ से आगे पैलेस में जाने के लिए निकल पड़ते हैं। और रास्ते में क्वीन ऑब्जर्व करती है कि यहाँ के लोगों का हाल कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है और ना ही यहाँ पे कुछ खास साफ सफाई है। क्वीन अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करने के लिए एक्साइटेड और बहुत खुश है। रात में रॉयल फैमिली का डिनर खत्म होने के बाद क्वीन पियानो बजाती है और यहाँ किंग क्रिस्टियन की सौतेली माँ जूलियन मैरी क्वीन की तारीफ करती है और अचानक किंग क्वीन से बदतमीजी से बात करने लगते हैं और पियानो बजाना बंद करने के लिए कहते हैं। इस बात से क्वीन को बहुत बुरा और बहुत इंसल्टिंग फील होता है। रात में क्वीन के कमरे में जाने के बाद भी किंग क्वीन के साथ प्यार और सम्मान से पेश नहीं आता। आगे भी कभी भी राजा रानी के साथ प्यार और सम्मान से पेश नहीं आता। इसके कारण धीरे धीरे रानी राजा से नफरत करने लगती है और कुछ दिनों बाद खबर मिलती है कि क्वीन प्रेग्नेंट है और अब कैरोलाइन किंग से मिलना टालने लगती है और धीरे धीरे इन दोनों के बीच के इमोशनल और फिजिकल रिलेशन खत्म हो जाते हैं। फिर क्वीन एक बेटे को जन्म देती है जिसका नाम फ्रेडरिक है। और अब राजा यूरोप यात्रा पे जाना चाहता है, जिसके लिए 1 साल या फिर शायद 2 साल भी लग सकते हैं। जब ये बात वो क्वीन से बताने के लिए आता है तो क्वीन कहती है कि तुम यहाँ रहो या कहीं चले जाओ, मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसके बाद राजा 1768 में अपने यूरोप टूर के लिए निकल जाता है। फिर जब अपनी यूरोप यात्रा में राजा हैमबर्ग तक पहुंचता है तब उसकी मेंटल हेल्थ उसका साथ नहीं देती है और किंग के लिए एक पर्सनल फिजिशियन हायर करने का डिसीजन लिया जाता है ताकि वो किंग का आगे की जर्नी में हर तरीके से ख्याल रख सके। और इस बात का फ़ायदा कुछ लोग उठाना चाहते हैं। इधर जर्मनी में एक छोटा सा गांव है अल्टोना। यहाँ एक डॉक्टर काम करता है जिसका नाम है जॉन। जॉन को एक दिन दो आदमी बुलाते हैं अपने इलाज के लिए, जिनका नाम है कार्ल और ब्रांडेड।
ये दोनों किसी ज़माने में राजा के बड़े मंत्रियों में से एक थे, लेकिन राजा की मौत के बाद इन्हें कासल से बाहर निकाला गया था। लेकिन अब ये दोनों वापस पैलेस में अपनी जगह पाना चाहते हैं और इसके लिए ये लोग जॉन को मोहरा बना के राजा के पर्सनल फिजिशियन के इंटरव्यू के लिए भेजते हैं और जॉन यहाँ पे राजा का पर्सनल फिजिशियन के तौर पे सिलेक्ट भी होता है। और एक साल बाद मतलब 1769 में राजा यूरोप टूर ख़त्म करके वापस आता है और अब इसके साथ जॉन भी डेनमार्क आ गया है। क्वीन कैरोलाइन राजा के जाने से भी खुश नहीं थी और ना ही उसके वापस आने से खुश है। और इधर कार्ल और ब्रांडेड भी जॉन की मदद से कासल में एंट्री पाने में कामयाब हो जाते हैं। और नेक्स्ट डे किंग जॉन से कहता है कि मुझे कैरोलाइन में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि वो बहुत बोरिंग है, या तो वो क्वीन बन के पूरे कासल में घूमते रहती है या फिर अपने कमरे में सोती रहती है। तो जॉन कहता है कि शायद वो बीमार हो। किंग कहता है हाँ वो बीमार ही है, भला इतना बोरिंग कोई कैसे हो सकता है, तुम उसका इलाज करो और इसके लिए उसे मैं तुम्हारे पास भेजूंगा। और नेक्स्ट डे डॉक्टर जॉन के पास क्वीन आती है, लेकिन डॉक्टर को कुछ खास रिस्पॉन्स दिए बिना डॉक्टर की एक बुक लेकर वहां से चली जाती है। क्वीन को बुक्स पढ़ना बहुत पसंद है। दूसरे दिन क्वीन डॉक्टर जॉन से फिर से मिलती है और जॉन के बुक कलेक्शन के बारे में तारीफ करती है और जॉन के साथ हॉर्स राइडिंग पे भी जाती है। और इसी दौरान जॉन को खबर मिलती है कि देश में एक महामारी फैल रही है जिसका नाम है चिकन पॉक्स और इसके शिकार ज्यादातर बच्चे ही है। जॉन पेशेंट्स को देखने के लिए आसपास के गांव में जाता है। यहाँ पिछले कुछ महीनों में ही 700 से भी ज्यादा लोगों की मौत हुई है और अब डर है कि ये बीमारी कासल तक भी पहुंच जाएगी। इसीलिए जॉन राजकुमार फ्रेडरिक को टीका लगाना चाहते हैं, लेकिन कोर्ट काउंसिल के लोग मतलब मंत्रियों का ऐसा ग्रुप जो राज्य के बारे में ज़्यादातर डिसीजंस लेते हैं और इन्होंने लिए हुए डिसीजंस पे राजा सिर्फ सिग्नेचर करता है ताकि उसको अमल में लाया जा सके। तो कोर्ट काउंसिल के लोगों को लगता है कि प्रिंस को कोई टीका लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, वो एकदम स्वस्थ है। पर जॉन कहता है कि बीमारी को नहीं पता कि कौन किंग है या फिर कौन क्वीन है, वो तो बस जान लेती है। और इसके बाद टीके के बारे में डिस्कस करने के बाद किंग के परमिशन से प्रिंस को टीका लगाया जाता है और ये टीकाकरण सफल भी होता है। और अब क्वीन चाहती है कि राज्य के बाकी लोगों का भी इलाज किया जाए और वो भी इस बीमारी से स्वस्थ हो, लेकिन जॉन ये अपने मन से नहीं कर सकता और ना ही क्वीन अपने मन से ये सब कर सकती है। तो इसके लिए क्वीन कोर्ट काउंसिल में एक प्रपोजल रखती है कि जॉन बाकी लोगों का भी इलाज करे। काउंसिल में क्वीन का प्रपोजल कंसीडर तो किया जाता है, लेकिन बाद में किसी और डेट पे इसका फैसला लिया जाएगा ये कहकर टाल दिया जाता है, क्योंकि काउंसिल के लोगों को लगता है कि राजा के पर्सनल फिजिशियन का काम ये नहीं है कि वो गांव में जाकर बाकी लोगों का इलाज करे। राजा के पर्सनल फिजिशियन का काम तो सिर्फ राजा को और रानी को सेवा देना है। रानी गुस्से में वहां से चली आती है और उसे अपने कमरे में कुछ बुक्स रखे हुए मिलती है। वो बुक्स किसने भेजे हैं उसके ऊपर किसी का भी नाम नहीं होता, लेकिन रानी समझ जाती है कि ये किसने भेजे होंगे।
और अगले दिन इशारे में वो जॉन को thanks कहती है और ये बात ब्रैंडिट नोटिस करता है। इसके बाद धीरे धीरे जॉन और क्वीन एक दूसरे से अट्रैक्ट होने लगते हैं। ब्रैंडिट एक दिन पार्टी में डॉक्टर जॉन को वार्न भी करता है कि तुम्हारी कटी हुई गर्दन पे मुझे शौक नहीं मनाना है, ऐसी बेवकूफ़ी मत करो। अगले दिन क्वीन फिर से जॉन से मिलती है और अब वो जॉन से कुछ चाहती है। वो कहती है कि हमारे देश की जनता को बहुत सारे प्रॉब्लम्स है और इस कासल में रहने वाले लोगों को जनता के प्रॉब्लम्स के बारे में कोई भी लेना देना नहीं है। लेकिन जॉन कहता है कि इन सब चीज़ों के बारे में मैं कुछ भी नहीं कर सकता, काउंसिल में मैं सिर्फ एक नौकर हूँ। तो क्वीन कहती है कि किंग तुम्हारे ऊपर आंखें बंद करके भरोसा करता है और इस बात का फायदा लेके तुम कुछ अच्छे बदलाव ला सकते हो। और उसी दिन शाम को जॉन किंग के पास जाता है और किंग को रियल किंग की तरह काउंसिल में काम करने के लिए कहता है। किंग शुरू में तो मना कर देता है क्योंकि उसे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है ऐसा कोई काम करने के लिए, लेकिन उसे एक्टिंग पसंद है, इसीलिए जॉन कहता है कि आप काउंसिल में भी एक्टिंग करो, ऐसी एक्टिंग करो जिसके सारे डायलॉग्स पहले से ही लिखे हुए हैं, और किंग मान जाता है। अगले दिन काउंसिल में किंग घोषणा करता है कि शहर में साफ सफाई रखी जाएगी और इसके लिए 3 गुना ज्यादा कचरा उठाने वाले और सफाई करने वाले अपॉइंट किए जाएंगे और इनके खर्चे के लिए उनकी आमदनी से पैसे काटे जाएंगे जिनकी आमदनी बहुत ज्यादा है। काउंसिल के पास राजा की बात मानने के अलावा कोई और रास्ता था ही नहीं। शाम को पार्टी है और पार्टी में सबको मास्क पहनकर आना है। जॉन क्वीन के पास जाता है। क्वीन उससे पूछते है कि तुमने मुझे कैसे पहचान लिया, तो जॉन कहता है कि मैं तो आपको आंखें बंद करके भी पहचान सकता हूँ। फिर सबके साथ वो दोनों भी डांस करते हैं और डांस खत्म करने के बाद जॉन वहां से चला जाता है। थोड़ी देर बाद रानी भी जॉन से मिलने के लिए जाती है। फिर अगले दिन रानी जॉन को एक चिट्ठी भेजती है और वो चिट्ठी पढ़कर जॉन किचन के रास्ते से जाता है और वहां पे उसे एक सीक्रेट चाबी मिलती है। किचन में वो एक बच्चे को भी नोटिस करता है जो काला है और किचन में काम कर रहा है। फिर इस सीक्रेट चाबी से एक सीक्रेट दरवाजा खोलकर जॉन क्वीन के कमरे में दाखिल हो जाता है और वो पूरी रात जॉन क्वीन के कमरे में ही बिताता है। फिर कहानी प्रेजेंट में आती है। क्वीन अपने बच्चों को लिखती है कि वो उस दिन पहली बार इतनी खुश थी, लेकिन वो दोनों भोले थे। कुछ समय के लिए उन्हें ऐसा लगा कि वो कुछ कर सकते हैं, बदलाव ला सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली काउंसिल बहुत स्ट्रांग था। क्वीन, जॉन और किंग ने काउंसिल में बहुत सारे राज्य और देश की सुधारना के लिए प्रस्ताव रखे थे, लेकिन सारे के सारे प्रस्ताव खारिज किए जा चुके थे और इस बात से किंग बहुत निराश हो रहा था। फिर क्वीन जॉन को कहती है कि तुम भी काउंसिल के सदस्य बन जाओ, क्योंकि किंग वहाँ पे अकेला है और उसको डिफेंड करने के लिए वहाँ कोई चाहिए होगा, लेकिन ये सब इतना आसान नहीं होगा।
और इसी दौरान जूलियन मैरी और उनके मंत्रियों के बीच में चर्चा होने लगी है कि क्रिश्चियन अचानक से एक ट्रू किंग के जैसा बर्ताव कैसे करने लगा है। अब तक किसी को भी नहीं पता था कि जॉन एक जर्मन है, लेकिन अब जॉन के बारे में भी बातें होने लगी है कि जॉन जर्मन है और वो महल में साजिश कर रहा है। और जैसा कि क्वीन चाहती थी कि जॉन को भी काउंसिल में होना चाहिए, इसके बारे में बात करने के लिए जॉन राजा के पास जाता है। और इन सब चीज़ों के बारे में जूलियन मैरी अपने नौकरों से जासूसी करवा के मालूम कर लेती है। अगले दिन किंग से पहले वो काउंसिल में जाती है और इन सब चीज़ों के बारे में बताती है। तो जाहिर है कि एक फिजिशियन को देश के अहम फैसले लेने की इजाज़त कैसे कोई दे सकता है। पर काउंसिल के सामने जूलियन मैरी एक 100 पेजेस का ख़त भी रखती है और उसका कहना था कि ये ख़त जॉन ने जर्मनी में किसी के लिए लिखा था और उस ख़त में किसानों से लेकर धर्म और चर्च तक, यहाँ तक कि क्रिमिनल्स के लिए जो लॉज थे उसको भी बदलने की बात कही गई है। ये सब देखकर और सुनकर काउंसिल का हर सदस्य जॉन को अपना दुश्मन समझने लगता है और उससे नफरत करने लगता है। वहीं अगले दिन काउंसिल में किंग कुछ कहने से पहले ही जॉन को देश से बाहर निकालने के ऑर्डर्स दिए जाते हैं, लेकिन अगर जॉन यहाँ से चला गया तो किंग फिर से मेंटली डिस्टर्ब हो जाएगा। लेकिन किंग ऐसा होने नहीं देता, वो पूरी काउंसिल को ही ख़त्म कर देता है। काउंसिल के हर सदस्य को नौकरी से निकाल देता है। आज के बाद देश के बारे में हर निर्णय वो खुद अपने निजी तौर पर लेगा और इसमें जॉन उसका साथ देगा। ये कहकर राजा वहाँ से चला जाता है। और अब किंग, जॉन और क्वीन तीनों खुश हैं और अपना देश अपने मुताबिक चला सकते हैं। अब देश में जनता और किसानों के हित में सैकड़ों कानून लागू किए गए। डेनमार्क अचानक एक अग्रणी देश बन गया। जनता भी बहुत खुश है। पूरे यूरोप में इसकी प्रशंसा होने लगी। सब कुछ अच्छा चल रहा था, पर एक दिन क्वीन की सर्वेंट क्वीन के बिस्तर में कुछ नोटिस करती है, लेकिन इसके बारे में वो किसी को भी नहीं बताती। पर जल्द ही क्वीन और जॉन को एक खबर मिलती है कि क्वीन प्रेग्नेंट है, लेकिन क्वीन पिछले एक साल से अपने पति के साथ नहीं रहती है और ये बात पूरा देश जानता है। और अगले दिन जॉन किंग से बात करता है कि उसे क्वीन के साथ रहना चाहिए। पहले तो मना करता है, वो कहता है कि कैरोलाइन को भी उसके साथ रहना पसंद नहीं है, लेकिन एज यूजुअल जॉन की बात राजा मान लेता है। और उसी रात वो डिनर टाइम पे अनाउंस करता है कि वो आज से ही फिर से क्वीन के साथ रहने लगेगा और वो ऐसा ही करता है। उसके बाद क्वीन जॉन को कहती है कि आज के बाद वो जॉन से कभी नहीं मिलना चाहेगी और वो ऐसा सिर्फ अपने बच्चे के खातिर कर रही है। लेकिन अब किंग के ऊपर सारी जिम्मेदारी आ गई है और उसे कोई भी पेपर वर्क करना या काम करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। इसके लिए जॉन उसके सामने एक पेपर रखता है और इस पेपर में लिखा था कि किंग को कोई भी छोटा मोटा काम करने की या छोटी मोटी सिग्नेचर करने की भी ज़रूरत नहीं है, सारा काम जॉन संभालेगा। और इस पेपर के ऊपर सिग्नेचर करने के लिए भी जॉन राजा को मना लेता है।
और अब जॉन लगभग किंग के बराबर हो चुका है, उसे कोई भी डिसीजन लेने का पूरा अधिकार है। लेकिन अभी भी रियल किंग तो क्रिश्चियन ही है, वो कभी भी जॉन को इस पद से हटा सकता है। लेकिन फिलहाल के लिए देश की सारी बागडोर जॉन के हाथ में आ गई है। कुछ दिनों बाद कार्ल जॉन से मिलता है और उस पे जो कर्जा है उसे माफ़ करने के लिए कहता है, लेकिन जॉन साफ साफ मना कर देता है और कार्ल वहां से गुस्से से निकल जाता है। अभी भी सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन एक दिन जूलियन मैरी क्वीन और जॉन को बात करते हुए देख लेती है और उसे इन दोनों के बारे में शक होता है। वो अपने शक को यकीन में बदलना चाहती है। इसके लिए क्वीन की सारी सर्वेंट्स को बुलाती है और उनसे पूछताछ करती है, लेकिन किसी को भी कुछ भी नहीं पता था। लेकिन उसमें से एक लेडी जिसने क्वीन के बिस्तर में कुछ नोटिस किया था, वो ये बात जूलियन मैरी को बता देती है। और इधर जॉन को नई योजनाओं के लिए पैसे नहीं बचे हैं, लेकिन फिर भी जॉन अच्छा करने की कोशिश करता है। पैसों की कमी के कारण जॉन डेनमार्क के मिलिट्री के खर्चों में से पैसे काटना चाहता है, क्योंकि पिछले 50 सालों से कोई भी युद्ध नहीं हुआ था। और इन सब के बीच क्वीन एक लड़की को जन्म देती है जिसका नाम है लुइस अगस्ता। और इसके बाद जॉन के दुश्मन जो महल में है, जूलियन मैरी और उसके मंत्रीगण साजिश की प्लानिंग करने लगते हैं। जॉन और क्वीन के अफेयर को लेकर वो किंग के पास बिल्कुल नहीं जा सकते थे, क्योंकि राजा इन लोगों के ऊपर कभी भी भरोसा नहीं करेगा। लेकिन ये लोग जॉन और रानी को अपने रास्ते से हटाना चाहते हैं। इसके बाद किंग की जगह एक नया मंत्रियों का काउंसिल बनाया जाएगा और देश का सारा कारोबार काउंसिल करेगी, क्योंकि किंग ने आज तक जो भी किया है वो सब जॉन के कहने पर किया है। उसे किंग बनने में या किंग का कोई भी काम करने में बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं है। इसके बाद जूलियन मैरी जॉन और रानी के बारे में गंदे और भद्दे पॉम्पलेट छपवा के पूरे शहर में बंटवा देती है और इन्हीं में से एक पॉम्पलेट राजा के भी हाथ लगता है और ये पढ़कर राजा अपने होश खो बैठता है। लेकिन राजा अभी भी जॉन को खोना नहीं चाहता। जॉन के समझाने पर वो समझ जाता है। जॉन उसे कहता है कि ये सब कुछ झूठ है, इसमें से किसी भी बात पर यकीन मत करो। इसके बाद गुलबर्ग, जो जूलियन मैरी का खास वफादार है, उसे जॉन निकाल देता है कासल से बाहर और किंग को भी कासल से बाहर जाने से मना करता है, क्योंकि लोग बाहर गलत अफवाहें फैला रहे हैं। लेकिन राजा कासल में रहकर बोर ना हो, इसके लिए वो एक बच्चे का इंतजाम करता है जिसके साथ राजा खेल सके और इस बच्चे को देखकर राजा खुश हो जाता है। ये बच्चा वही है जिसे किचन में काम करते हुए जॉन ने देखा था। जूलियन मैरी और उसके साथी मंत्री पूरे देश में अफवाह फैला रहे हैं कि क्वीन अपने ही बेटे को मारना चाहती है, अपनी बेटी को एकमात्र उत्तराधिकारी बनाने के लिए, और वो राजा को भी जहर दे रही है उसे पागल करने के लिए। और जॉन के बारे में भी कई बातें हो रही थी कि वो एक विदेशी है और डेनमार्क को बर्बाद कर रहा है और इसका अंजाम बहुत बुरा हो रहा था। इसीलिए आखिरकार जॉन को सारा कारोबार जूलियन मैरी और उसके मंत्रियों के हाथ में देना पड़ता है। इन सब से क्वीन और जॉन दोनों बहुत परेशान हैं। कई रातों से क्वीन सो नहीं पा रही है।
शहर में क्वीन और जॉन के बारे में भद्दी बातें लोग खुलेआम बोल रहे हैं, उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। और एक दिन गुस्से में किंग डिनर टेबल पे सबके सामने न्यू प्रिंसेस के पिता के नाम पर हंगामा करता है। और फिर जॉन भी किंग को सारी बात बताना चाहता है, लेकिन किंग कहता है कि मुझे कुछ भी नहीं जानना, मैं सब कुछ पहले जैसा कर देना चाहता हूँ। अभी भी राजा जॉन को खोना नहीं चाहता। फिर हम देखते हैं कि जूलियन मैरी के लोग शहर में अफवाह फैला रहे हैं कि जॉन और क्वीन ने राजा को मार दिया है या फिर उन्होंने राजा को काल कोठरी में रखा है। और अब क्वीन और जॉन पूरी तरीके से हेल्पलेस हो चुके हैं। जूलियन मैरी उनके ऊपर अब अपना निशाना साध सकती है। 16 जनवरी 1772 को न्यू काउंसिल के मौके पर पार्टी आयोजित की गई है और इसी रात जूलियन मैरी अपने लोगों को कार्ल के पास भेजती है और कार्ल को बहुत कुछ ऑफर किया जाता है, जैसे कि उसे काउंसिल में सीट दी जाएगी, उसका कर्जा माफ किया जाएगा, उसे उसकी प्रॉपर्टी वापस की जाएगी और भी बहुत कुछ। और इसके बदले में कार्ल को सिर्फ जॉन के खिलाफ बात करनी होगी। जूलियन मैरी को लोग शहर के लोगों को भी भड़का रहे हैं और उनसे विद्रोह करवा रहे हैं। सब लोग जॉन को मारना चाहते हैं और अपने किंग को देखना चाहते हैं। जॉन राजा को लोगों के सामने जाने के लिए कहता है, लेकिन राजा डरा हुआ है, वो लोगों के सामने नहीं जाता। उसी रात पार्टी खत्म होने के बाद जूलियन मैरी के लोग और कार्ल किंग के पास जाते हैं और कहते हैं कि जॉन को इन लोगों के हवाले करो, तभी ये सब लोग शांत होंगे। लेकिन किंग इनकी बात नहीं मानता। तब कार्ल किंग से कहता है कि जॉन, ब्रैंडिट और क्वीन आपको मारना चाहते हैं, मैं उनका दोस्त हूँ तो मैं उनके बारे में कभी झूठ नहीं बोल सकता। लेकिन फिर भी किंग इनकी बातों पे यकीन नहीं करता। लेकिन जूलियन मैरी के लोग राजा से ज़बरदस्ती इन तीनों के अरेस्ट ऑर्डर पे साइन करवाते हैं और तुरंत इन तीनों को भी अरेस्ट कर लिया जाता है। जॉन और ब्रैंडिट को काल कोठरी में लेकर जाते हैं। बाद में राजा जॉन और ब्रैंडिट को छोड़ने का आदेश देता है, लेकिन जूलियन मैरी के लोग पूरे शहर के सामने इन दोनों की गर्दन धड़ से अलग कर देते हैं। जॉन और ब्रैंडिट का किस्सा अब खत्म हो चुका है। कार्ल को उसके काम के लिए कुछ इनाम तो दिया जाता है, लेकिन वो सब कुछ नहीं दिया जाता जिसका उसे वादा किया गया था। क्वीन को ये लोग देश से निकाल देते हैं और उसे जर्मनी भेज देते हैं। क्वीन ये सब अपने बच्चों को खत में इसलिए बता रही है क्योंकि वो बहुत बीमार है और उसे नहीं लगता कि अब वो बच पाएगी। 1783 में क्वीन का ये खत उसके बच्चों तक पहुंचाया जाता है। तब फ्रेडरिक 15 साल का हो चुका था और अब तक पूरा यूरोप फूलों की तरह खिल रहा था, लेकिन डेनमार्क एक अंधेरी जगह बनकर रह गया था। लेकिन बाद में अपने पिता की मदद से फ्रेडरिक ने 16 साल की उम्र में सत्ता पर कब्जा पा लिया था। जूलियन मैरी और सारे मंत्रियों को काउंसिल से हटाया। फ्रेडरिक ने 55 साल तक शासन किया और इस दौरान उसने ज़्यादातर जॉन के लॉज भी लागू किए। इस फिल्म की स्टोरी आपको कैसी लगी और आगे आप कौन सी फिल्म की स्टोरी जानना चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ऐसी ही स्टोरीज़ के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। And finally thanks for watching. Bye bye.